जय हिंद दोस्तों, मैं विकास भारद्वाज एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। Previous exam question paper analysis का यह महत्वपूर्ण वीडियो है। इसमें आज हम लोग मिसलेनियस क्वेश्चन को देखेंगे, क्योंकि ऐसे ही सवाल आपको मेरिट में लाने में मदद करेंगे। जो भी इस तरह के सवालों को टैकल कर जाएंगे वही लोग मेरिट में आगे आ जाएंगे। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार के सवालों को हमने रखा है और किस प्रकार के सवाल आपके मेरिट को निर्धारित करते हैं। तो वीडियो काफ़ी उपयोगी होने वाला है, अंत तक ज़रूर देखिएगा। अच्छा लगे लाइक करिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं सवालों के इस सिलसिले में कि कौन सा सवाल है। तो सबसे पहला जो सवाल है वो है which of the following organisation is the apex authority of disaster management in India. निम्नलिखित में से कौन सा संगठन भारत में आपदा प्रबंधन का सर्वोच्च प्राधिकरण है? ऑप्शंस आपके लिए हैं NDMA, CDMA, INDR या NDA। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों NDMA, national disaster management authority. आप इसके ऑप्शंस को देखिए। साथ ही साथ इस तरह के सवालों के लिए आप जो है ज़रूर गूगल में सर्च करिए डिजास्टर मैनेजमेंट, डिजास्टर मैनेजमेंट को सर्च करिए और इस वर्ड को जैसे ही सर्च करेंगे आपको बहुत तरह के आर्टिकल आ जाएंगे। तो आपको ज़्यादा नहीं, 2 से 3 आर्टिकल पढ़ना है जो भी आपको समझ में आए, और वहाँ से आपको नोट्स बना लेने हैं ताकि आप इस तरह के सवालों का जो भी जिस भी प्रकार का पूछा जाए वो आप उसको टैकल कर पाएँ। तो देखिए ये स्मार्ट स्टडी का एक तरीका है, आप इसे आसानी से कर लीजिए। मेरा बस मकसद इतना है कि आपको किसी तरीके से इस एग्ज़ाम को पास कराना, चाहे उसके लिए मुझे किसी प्रकार के भी तरीके को अपनाना पड़े, वो मैं सारे तरीके अपनाने के लिए तैयार हूँ। बस आपके लिए एग्ज़ाम में मददगार साबित होना चाहिए। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है, which type of fire extinguisher can be used in all class A, B and C type fires. तो कौन ऐसा अग्निशामक है जो कि A, B, C तीनों प्रकार की आग में काम करता है? ऑप्शंस आपके लिए हैं CO2, DCP, foam और नन ऑफ the above. तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, DCP, जो ड्राई केमिकल पाउडर है वो इसका सही उत्तर होगा।
तो ये फायर क्लासिफिकेशन से ये सवाल है। तो इसके लिए आप मेरे वेबसाइट www.
rpfldc.com पे जाइए, वहाँ फायर का एक आर्टिकल मैंने लिखा है जिसमें होलिस्टिक कवर करने की कोशिश की गई है। अगर आप उतना भी पढ़ लेते हैं तो आप फायर से संबंधित सवालों को ज़रूर हल कर लेंगे। कुछ लोगों को वेबसाइट पर दिक्कत हो रही है कि कैसे वेबसाइट को एक्सेस करेंगे, तो इस वीडियो के बाद मैं आपके लिए उसके लिए भी लाऊंगा कि कैसे आपको वेबसाइट पर विजिट करना है अपने मोबाइल से और कैसे आप उस वेबसाइट पर सारी चीज़ों को पढ़ सकते हैं। तो फायर से संबंधित ये सवाल था।
अगला देखिए, अगला सवाल आपके लिए है what is an IED। IED क्या है? तो इसका फुल फॉर्म मैंने अपने वीडियो में कवर कर रखा है। जो मेरा फुल फॉर्म वाला वीडियो है जिसमें मैंने फुल फॉर्म बहुत सारे दिए हैं, उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। वैसे उस वीडियो का नाम एब्रीविएशन के नाम से है, वहाँ पर सारे कवर किए गए हैं इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स को। तो IED का फुल फॉर्म है इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें आप आसानी से कर सकते हैं। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए, इस तरह के सवालों को लेने का मकसद क्या है कि ये सवाल जनरल बेस्ड सवाल आते हैं, इसको आप किसी तरीके से भी कहीं से भी आपको इकट्ठा करना पड़ेगा। सभी जगह ये उथले उथले हैं, उनको आपको इकट्ठा करके अपने पास संग्रहित करना पड़ेगा इस नॉलेज को, तभी आप इस सवालों को हल कर पाएंगे। तो जितनी कोशिश मेरी तरफ से हो रही है उतनी कोशिश आप भी करिए, गूगल करिए, मल्टीपल सोर्सेज को देखिए जहां से आप इस तरह के सवालों को हल कर सकते हैं। चलेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल है up to which rank RPF officers are authorised to impose fine for littering in railway premises. अगर कोई रेलवे प्रीमाइसेस को गंदा कर रहा है तो किस रैंक के जो ऑफिसर हैं वो ऑथराइज हैं। तो अगर मैं आपको यहीं पर एक क्लू दूं तो ये भी थीम बेस्ड सवाल है। थीम बेस्ड सवाल कैसे है, तो आप ध्यान से अगर पढ़ेंगे तो ऑफिसर are authorised, तो आपको पता होना चाहिए Railway Act में ऑफिसर ऑथराइज्ड जो है वो डिफाइन है, किस धारा में डिफाइन है ये कमेंट करके बताइएगा मुझे। तो ऑफिसर ऑथराइज्ड कौन होते हैं, ASI and above जो है वो ऑफिसर ऑथराइज्ड में दिया गया है। तो ASI PF and above जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह के सवालों के लिए आपको थोड़ा सा जनरल अप्रोच रखना है, जिस प्रकार से मैं आपके लिए सवालों को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आप आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। How many compression and breathe should one do for each cycle of CPR in first aid. फिर स्मार्ट स्टडी फर्स्ट एड, तो आप गूगल में सर्च करिए फर्स्ट एड, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, फर्स्ट एड सर्च करिए, फिर आप उसमें से 2-3 आर्टिकल जो आपको अच्छा लगे पढ़िए और नोट्स ज़रूर बनाइए, क्योंकि बार बार आप उस आर्टिकल को नहीं पढ़ सकते हैं। नोट्स बनाइए, रिवीजन करिए, इस तरह के सवाल आसानी से आप टैकल कर लेंगे। ऑप्शंस आपके लिए है 15 compressions and 2 breathes, 30 compressions and 2 breathes, 15 compression and 5 breathes, 30 compressions and 5 breathe. तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, 30 कंप्रेशंस एंड 2 ब्रीथ। तो इस तरीके से आप फर्स्ट एड वाले को जरूर सर्च कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला है what will be the strength of guard to present guard of honour during wreath laying ceremony on police commemoration day. तो पुलिस कमेमोरेशन डे में जो पुष्पांजलि समारोह है उसमें गार्ड ऑफ ऑनर की क्या स्ट्रेंथ है। तो इस प्रकार के सवाल अगर आपको पता है, अगर पूरी तरीके से आप श्योर हैं तभी आप अटेम्प्ट करें, वरना ईगो हर्ट ना करें और छोड़ करके आगे बढ़ें। वैसे इसका सही उत्तर है दोस्तों एक सबॉर्डिनेट ऑफिसर और 20 हेड कांस्टेबल या कांस्टेबल्स रहते हैं।
चलिए आगे देखते हैं। अगला सवाल है आपके लिए, name of the commando battalion of RPF। बहुत ही जनरल सा सवाल है, लेकिन बहुत सारे लोग इसमें फंस जाएंगे। क्या उसका नाम गरुड़ा है, आरसीएफ है, या कोरस है, या मार्कोस है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सबको पता होगा, कोरस कमांडो। यहाँ से मैं आपको बता दूं, आपके लिए कोरस का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। तो एक वीडियो में मैंने आपको इस कोरस का फुल फॉर्म बताया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा और साथ ही साथ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि what is the full form of chorus. चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल आपके लिए है, directly recruited SI female are eligible for interzonal transfer. सीधे भर्ती जो एसआई है महिला, उनका इंटरजोनल ट्रांसफ़र क्या है? तो ये आपको डायरेक्टिव से एक तरह से सवाल कहिए, या फिर अब आप इसको मैनुअल भी कह सकते हैं कि मैनुअल से पूछा गया सवाल है। तो इस तरीके के सवाल आपको मैनुअल से देखने को मिल सकते हैं। मैनुअल कुछ नहीं है, डायरेक्टिव और स्टैंडिंग ऑर्डर, साथ ही साथ एस्टेब्लिशमेंट में रूल में जो एस्टेब्लिशमेंट से संबंधित चीज़ें हैं उनको कंपाइल करके एक जगह करके मैनुअल बनाया गया है। तो इसका सिंपल सा उत्तर है, जब उनका 5 साल का सर्विस कंप्लीट हो जाता है, सर्विस पीरियड में ट्रेनिंग पीरियड भी काउंट रहता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगर इस तरह के सवाल जान रहे हैं तो हिट करिए, वरना आप छोड़ के निकल लीजिए। चलिए देखते हैं आगे सवाल। अगला जो सवाल है, for a defence of intoxication to escape criminal liability the intoxication. Actually अगर मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, आप लोगों को कुछ चीज़ें नॉलेज अपनी शेयर कर रहा हूँ, तो इस सवाल को पढ़ने के बाद मुझे भी यह सवाल समझ में नहीं आया। तो ऐसे सवाल अगर आपको एग्ज़ाम में दिखते हैं जो आपको कंफ्यूज कर रहे हैं, आपके इंटेलेक्चुअलिटी पर थोड़ा सा दावा कर रहे हैं, थोड़ा सा आपको चोट पहुंचा रहे हैं, तो ऐसे सवाल से ईगो हर्ट होने की कोई संभावना नहीं है। आप इस सवाल को छोड़ के आगे बढ़ सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका उत्तर है, एडमिनिस्टर्ड अगेंस्ट his will और नॉलेज। इस सवाल के एक्सप्लेनेशन को मैं यहीं छोड़ देता हूं, क्योंकि इसको एक्सप्लेनेशन करने से थोड़ा सा डाउट आपके अंदर आ जाएगा, इसलिए मैं उस डाउट को नहीं रखना चाहता हूं। आप बस इसके उत्तर को जान लीजिए। अगर दोबारा रिपीटेड होते हैं, ऐसे सवाल रिपीटेड होते हैं, तो आप आसानी से उसे कर पाएंगे। चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, what is the security helpline number being used in railways. Railway का सुरक्षा हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो 137, 182, 180 या 101। तो सबको पता है, हर फार्मूला सवाल। 182 जो है अब रेलवे सुरक्षा हेल्पलाइन है, लेकिन अब आपको बता दें अब रेलवे में यूनिवर्सल लाइन हो गया है, यूनिवर्सल नंबर हो गया है। अब 182 को जो है ख़त्म करने की बात चल रही है। 139 जो है ये यूनिवर्सल नंबर हो गया है। ये सवाल आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि जब आप 139 को डायल करेंगे तो इसमें बताएगा आपको कि भाई रेलवेज़ के लिए 1 दबाएँ, सिक्योरिटी के लिए 2 दबाएँ। तो जब आप 2 प्लेस करेंगे तो आपको यह ट्रांसफ़र होकर के कॉल जाएगा आरपीएफ के पास। ऐसा करने का रीज़न यह है क्योंकि 182 पर जो है सिक्योरिटी हेल्पलाइन के अलावा भी बहुत सारे कॉल ऐसे आते थे जो अनयूजुअल थे, जिसकी कोई आवश्यकता नहीं थी। तो इस कारण से इस कदम को उठाया गया है रेलवे के द्वारा। अब यूनिवर्सल 139 नंबर ही काम करेगा। चलेंगे देखेंगे आगे। अगला सवाल आपके लिए है, what is the child helpline number in India. अगर आप ध्यान से स्टेशन पर ड्यूटी करते हैं तो सब जगह पर चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर लगा हुआ है, उसके अपने फॉर्म्स बने हुए हैं, उनका अपना कोर्ट है, उनका अपना केबिन है, तो वहाँ पर आपको ये नंबर बहुत ही ज़्यादा फ्लैश आउट होता है, 1098। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी। तो ये सब सवाल क्या है? ये सब सवाल आपके कॉमन सेंस, आपके ड्यूटी के दौरान आपके अवेयरनेस को चेक किया जाता है। चलिए देखते हैं आगे। अगला सवाल है, what is the maximum permissible speed of LHB coach. LHB coach की अधिकतम जो गति क्या है अनुमानतः क्या दिया गया है? 200 किलोमीटर प्रति घंटा, 180 किलोमीटर प्रति घंटा, 160 किलोमीटर प्रति घंटा या 140। तो इसका सही उत्तर दोस्तों 160 किलोमीटर प्रति घंटा। अब इस तरह के सवालों को भी अगर देखें तो ये आपको ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट से संबंधित सवाल है, ऑपरेशन से संबंधित सवाल है। इस तरह के सवाल में आप जब आपका क्वेश्चन नहीं पूरा हो पा रहा है, 80 सवाल आप अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं, या आपको लगता है कि मेरिट में आने के लिए आपको कुछ सवाल और अटेम्प्ट करने चाहिए, तो इस तरह के सवाल पर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं। लेकिन मेरी तरफ से मैं कहूँगा कि अगर नहीं पता है तो आप इसको रिस्क में ना ही लें, क्योंकि अगर आपका एक सवाल गलत होता है तो एक नंबर तो आपका माइनस करता है, साथ ही साथ 0.33 भी ले जाता है, मतलब 1.33 का लॉस होता है आपको। तो इस तरीके से आप ध्यान रखिए, अगर आप इस सवाल को छोड़ते हैं तो सिर्फ आपको 0.33 का ही लॉस होगा, आपका एक सही नंबर आपके साथ बना रहेगा। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करने का हमारा बस यही मकसद है कि मैं आपको उन बिंदुओं पर आगाह कर दूं और एक सलाह दूं जहां पर कि आप अपने स्मार्ट अप्रोच को रख सकते हैं। तो इस तरीके से मेरे इशारे को आप समझने की कोशिश करिए जो मैं कहना चाह रहा हूं, और जिस तरीके से आप इस इशारे को समझेंगे आपके लिए वो सबसे ज़्यादा फायदेमंद होगा। अगला सवाल है, which of the following signal does not have red aspect. निम्नलिखित में से किस सिग्नल में लाल पहलू नहीं है? या क्या वो डिस्टेंट है, होम है, स्टार्टर है या एडवांस स्टार्टर है? तो जब आप प्लेटफॉर्म ड्यूटी पर रहते हैं तो आप देखते होंगे कि स्टार्टर सिग्नल पे आपको रेड नहीं दिखता है, वहाँ पर रेड सिग्नल का प्रयोग नहीं होता है। तो स्टार्टर जो है इसका सही उत्तर है। वैसे मैं आपको बताऊं तो ये आपके एग्ज़ाम में रिपीट किया जाने वाला सवाल हो सकता है, इसे याद करके रखिएगा। मेरी तरफ से यह है कि ये सवाल आपको हूबहू रिपीट किया जा सकता है आपके एग्ज़ाम में।
चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, how many tickets can one person with Aadhaar verification can book through IRCT on personal ID in a month. तो पर्सनल आईडी पर कितने टिकट बुक किए जा सकते हैं, 6, 12, 16 या नो लिमिट। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, 12 टिकट जो है वो IRCTC के एक आधार वेरीफाइड पर आप पर्सनल आईडी से कर सकते हैं। तो ये भी एक जनरल सवाल है, इसके लिए भी कोई आपको ये ना कहे कि सिलेबस में कहाँ लिखा है, ये जनरल बेस्ड सवाल है जो आपको जानने ज़रूरी है, क्योंकि 143 Railway Act से यह बहुत तेज़ी से जुड़ रहा है, बहुत सारे केसेस आजकल देखने को आ रहे हैं। अगला जो सवाल है देखिए, what is the maximum amount of compensation liable to be paid by railways for a passenger who lost his life due to accidental falling from the train. एक ट्रेन से गिरने पर जो है एक्सीडेंटल अगर हो जाता है तो उसको मुआवजे की कितनी राशि है, क्या 2 लाख, 4 लाख, 8 लाख या 10 लाख? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों 8 लाख इसके मुआवजा दिया गया है। तो ये सवाल कहाँ से आ गया? तो ये RCT से सवाल है। एक सवाल यहाँ भी मैंने दे दिया, what is the full form of RCT। RCT का फुल फॉर्म आप बताइएगा। तो रेलवे, सॉरी मैं आपको इसका फुल फॉर्म ही बता रहा था, तो RCT का जो फुल फॉर्म है आप कमेंट करिएगा, और उसी के तहत जो है यह सवाल है और 8 लाख का कंपनसेशन जो है वो दिया जाता है। तो इस तरीके से देखिए ये सारे महत्वपूर्ण चीज़ें हैं और ये महत्वपूर्ण सवाल हैं। ऐसे सवाल जो है आपको एक सेट में 15 से ज़्यादा नहीं मिलेंगे, और इस 15 में से अगर आप 50% भी, 7 प्लस भी अगर कर लेते हैं एक्स्ट्रा, तो ये आपको मेरिट में सबसे ऊपर जाके खड़ा करेगा और यही मेरिट का निर्धारण करेगा, मेरा यही मानना है। क्योंकि बाकी सारी वीडियोस मेरे पढ़े, अगर किसी ने पढ़े हैं तो वो सारे सवाल ज़रूर कर लेंगे। इन सब सवालों को वीडियोस के माध्यम से मैंने लेक्चर में कहीं ना कहीं कवर किया है, स्पेसिफिक वीडियो मैंने नहीं बनाया इस पर, क्योंकि ये स्पेसिफिक चीज़ें है भी नहीं। तो इस कारण से इन सब चीज़ों के बारे में आप अगर मेरे वीडियोज़ को जो लोग ध्यान से सुने हुए हैं, हर प्लेलिस्ट को सुने हुए हैं, तो वो आसानी से जनरल बेस में इस सवाल को हल कर जाएंगे और वही बाजी मार देंगे। चलिए देखते हैं अगला सवाल है, platform ticket is valid for. A platform ticket कितने समय के लिए वैलिड होता है? ये भी कॉमन सेंस का सवाल है और हर रेल कर्मचारी को यह पता है कि 2 घंटे के लिए जो है आपका प्लेटफॉर्म टिकट जो है मान्य होता है। अभी आप इस पर कुछ पेपर्स में देख रहे होंगे कि प्लेटफॉर्म टिकट का मूल्य जो है वो 50 रुपये करने के लिए कहा गया है, जिससे कि भीड़ ना हो कोविड में। तो लोगों ने क्या कहा कि मैं अगले स्टेशन का एक जनरल टिकट ही ले लूँगा जो कि मुझे 10 रुपये का मिलेगा और जो मेरे होल डे के लिए वैलिड होगा। तो ये एक तरह से ये चीज़ें हैं, तो इससे आप आसानी से इन सब चीज़ों को कोरिलेट करके याद कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे सवाल थे जो आपके मेरिट के निर्धारण में कहीं ना कहीं एक मुख्य भूमिका में रहेंगे। तो आप इस तरह की क्वेश्चन को तैयार करने के लिए आप गूगल का सहारा लीजिए, अपने नॉलेज को डिस्कशन में बदलिए और एक हेल्दी डिस्कशन में बदलिए। क्योंकि मेरे पास कुछ ऐसे भी फ़ोन कॉल्स आए हैं, कुछ लोगों का ऐसा भी है कि डिस्कशन हमेशा आप लोग इस तरीके से करने लगते हैं कि कौन कितना जान रहा है।
कभी नहीं, कतई मत करिए। इस तरह का डिस्कशन आपके लिए हानिकारक हो सकता है। डिस्कशन हेल्दी होना चाहिए। हेल्दी डिस्कशन का मतलब क्या है कि जो चीज़ें आपको नहीं पता है वो सामने वाले को आप बताएं बिना ईगो हर्ट किए हुए, और सामने वाले का भी ये फ़र्क बनता है कि वो भी आपका बिना ईगो हर्ट किए आपको कुछ ऐसे सवाल बताएं जो उनके दिमाग में, उनके अंतर्बिंदु में और उनके अंतर्जिहन में जो है बहुत आसानी से बैठा हुआ है। तो ज़रूर हेल्दी डिस्कशन करिए, क्योंकि अब ये टाइम आपके लर्निंग के साथ डिस्कशन का भी है। और बहुत ही जल्द अब CBT का जो है एजेंसी हायर कर लिया जाएगा और आपका एग्ज़ाम संभवतः इस मंथ के एंड में या फर्स्ट मंथ जो है, फर्स्ट वीक कहिए आप, मई में हो सकता है। तो चलिए, वीडियो कैसा लगा लाइक करके बताइएगा, अच्छा लगा शेयर करिए, क्योंकि sharing is caring, caring gives you happiness. And at last, thanks for watching this video.